पपोन थाना प्रभारी सुरेंद्र सर्मा ने पपोन चेत्र के समस्त व्यापारियों वरिष्ट नागरिकों को पपोन थाने में बुला कर बताया कि बाजार में किराना घल्ला, हर्डवेर, मेडिकल, स्टेस्नरी आधी दुकाने खुल याईगी वह बेटक के दोरान थाना प्रभारी द्वारा बताया गया कि दुकानों को खोले जाने से पहले दुकान संचालक वह समस्त कर्मचारी को कोरोना टिका करन होना अत्ती अवस्यक है वह उन्होंने बताय कि कपड़ा, जूता, जनरल स्टोर, पान के ठेले, नाइक की दुकान आधी बंद रहेंगे बेटक में पपोन मंडल अध्यक्ष, स्यामपाल तिवारी पस्तित रहे नियोज इंडिया एनाइन, सैडोल सनिर्पांडे की रिपूर्ट हमारे सम्मानी इथाना प्रभारी महोदर जी ने सभी जन प्रजनितनियों को बुलाए जिसमें और सभी अपने पपाउंच बजार के ब्यापारी संग को बुलवाया गया सभी लोग ने आए और सब को सासन के नियमों का कुरोना गाइट को लेकर के सब को समसीद बताया गया है समझाया गया है कि हमको कुरोना काल में कौन सी दुकान अभी खोलना है किस दुकान के लिए हमको परमिस्तन सासन के द्वरा दिया गया है किस दुकान को नहीं दिया गया है वो सब ब्यापारी संग्वानी थाना प्रभारी जी के नम मानने के लिए तैयार हैं उन्होंने सब सब लोगों ने मिल करके हम प्रसाष्राष्रbuild के साथ हैν और बैक्सिणेशन करवाने के लिए मिल सभी नागरिकों बरिष्थ नागरिकों और व्यापारी लोगों की मीटिंग ली गई है मीटिंग में कोरोना लागडाउन, अनलागडाउन के नियमों का पालन करने के समंद में और बेक्सीनेशन के समंद में सभी को समझाज दी गई है और सभी को बताया गया है कि अनलागडाउन के नियमों का पालन करें और अधिक से अधिक लोग बेक्सिनेशन करवाएं